मदे सत्ता परिवर्तन जालेन अंतर दादांची दुस्पुस्त आवले सुरू होती। सत्ते मदे सहबागी दादा हुनार आशी जोरा चर्चा होती। दाला ब्रेक लावनेचा काम शरुत पवर सहेबन निकेले होता। परन्तु सत्ता ही सर्वच्चा है। सत्तेला आता विचार रहलेला नाई। पक्षयाची आइडॉलोजी रहलेली नाई। सत्तेला कुटल्याही मर्यादा रहला ने सत्ता मिरुतस्ताना। परमच्च, सर्वच्च आणि कही लोकाना सवे सत्तेशिवाय नजगनेचै। आणि तहसा तो परिपाक है। खरतर आता नवीन पुस्तक महारास्टात लिएला गेला पाईजे पक्ष कसा फोडाईचा ये नवीन पुस्तक आता उनाल तरी सांगुन लिएला लावला पाईजे नायतर आमी सुदा लिएला प्रेत्ना करू जा पद्धत इन इस सगल जाला मला वट्टकी याला पाईजे पाईजे नायतर पुर्वीन होता आने आत्ता ही नायतर पुडिल जितके आमदार आता जाता है जो काईडयाचा प्रश्ण निर्मान होना रहे त्या मरे मुठा पवर सहिवांची भुमी का कायसनार या वरोन तेज पश्ट होना रहे नाया असा है कि शोड प्रत्ते काला पक्षे चालो तस्ता ना तुमी पाईलात सर्व देवु नहीं काई लोका समाधानी नस्ता आने आजाई तेज घर लेला है पक्षे प्रमुक्मनू पक्षे पद्धतीन सामाध्येचा काम करतो आज आलेला सरकार पुर्वी आपन एकनात रहोजीन चावन नेत्रुत्वा मदे जावले सरकार स्थापन जाला ते एडी सा सरकार मनून महारास्टा मदे उपमुक्य मंतरी देवेंदरो फड़न विस नी मन्ने केला एडी मन्जे एकनात चिंदे आणी देवेंदरो फड़न विस आता एडी हमनाईची पाड़ी आली किवा ओ मनाईची पाड़ी आली एडी हाँ आशा अपन मनू त्याला तर हे सगलेजे चाल लेला हे कुना चा गड़ाला फासावलून कुनाला शास्की आपल्या केंदरे यंत्रनांचा धाग दाकोन सत्ता मिलवाईची सत्ता टिकवाईची काई हाल होतील बिचार्या भाजवच्या बखी चांची रश्टवाधी पड़ून सांगिनात आलेला है कि गेलेले पड़िकी पंसी डख्यामदार हें वापा सेथी आज त्यावर कई अधिक बोलना उचीत होनार ने जरी नौ मंत्रयानी शपद गेतला तरी आमदरांची दिकेलिक मूठी संख्या थी ते आपनेला पाहला है मेड़ते माजा आमच्या कड़िजी माही त्यूपलब्दा है त्या मदे 28 आमदरांची सहा जालेले होते हैं कदची 28 ते 30 असुशक्त आपने शोट हाँ पुना काईदाचा प्रश्णालाच एकादास पक्षय स्विलीड होतो पुड़तो त्या वेलेजी आत्ता सर्वच्य नायले प पक्षय प्रतोदांची भुमी का एला खिती कोन विरोत करतो या वर बड़ाज गुष्टी अवलम मुनाहित पन आज जे जाला ते मात्र महारास्टा मदे मला वट्टकी महारास्टाची एकुन इत्या वर्षयाची राच्किये परंपरा जो आपन टाला आसा मनू कि इत्या वर्षयाचा राच्कारना मदे कदी घड़्ला नहीं ते महारास्टा मदे गेल्या आड़दा वर्षया मदे घड़ता ना अपले सगरल दिश्टा है विशेश करूं या पात वर्षया मदे दिश्टा है काई करनार सर्व सर्वे सता धर्यांचा विरोधाता है आणि आशा परिसिती मदे स्वताहचा जिवावर काई जमत नसेल तर दुसरियाचा जिवावर काई करता ये इलका हाँ प्रकार क्यों प्रेत्न आपता जालाचा प्रें अधिश्टा है कि खंजिर पॉपता है कि हा खंजिर पॉपसने चा विशेश नहीं हा जीव गेनेचा विशेश है आ राजकारन इतका खल्चया स्थरा हूर गानेडस तरा होर गेंदे ले लाए कि वयक्तिक दुश्मनीत की विकोपाला जात चलिये, वयचारीक विरोध असायचा आता वयक्तिक विरोध राचकारना तालेला है एक मेकाची तुमी सगे चानल चा पुड़े तुमालाई महीते आमी दोरनावर चर्चा कराईचो, आमी पक्षयाचा विचारावर चर्चा कराईचो, आता मातरोव वयक्तिक वयक्ति वर आमी चर्चा जासत करतो हो हे राचकारनाचा होतसलेला अदबतनाए आणी त्यातुन या गुष्टी घळताएट, हे फार दुखदाए आणी महाराष्टाचा एकुन कोनी काही मनो पन एक राचकिया परंपरा वारसा जो काई चाललेला है महाराष्कारनाची, सवस्कुरती है राचकारनाची त्या सगर्यात पायत तोड़ी तुड़ोनार्या आएट अनी त्याम कोनाला समाधान मिलेल पन महाराष्टाची जनतेला मात्र या तुन समाधान मिलेलार नहीं महारास्ताची जनता यावर यनार्या काड़ा अश्या राचकरनाला काई धड़ाशिक्वेल है काड़ यनारा काड़ संगित यह तो अपेक्षित था जो अनपेक्षित हो गया इतने जल्दी होगा ऐसा नहीं था होगा तो जरूर क्योंकि सत्ता के लिए बहुत और सत्ता के बाद भी बहुत सारे लोगों को गले तक फास वो गला गला को घोटने का काम करीबन हुआ था तो अभी मरने से अच्छा है जिन्दा रहे और सत्ता में भी रहे ऐसा कुछ लोगों का कहना है और इसमें से बहुत सा पर इस तरह से जो राजनिती हो रही महारास्ट में इसके पहले कभी नहीं हुई थी हम लोग विचारों पे लड़ाई हम लोग करते थे पक्षिके उपर पार्टी के विचारों को लेकर आगे बढ़ते थे उसमें डिबेट होता था आज तो दुश्वनी हर एक राजनिती को जनता थारा नहीं देने वाली है जगा नहीं देगी और समय पर इसका जरूर जवाब ऐसे राजनिती को मिलेगा अब देखो पुन्रावती तो बहुत सारी हो रही है अब रोज किसी ना किसी के पीट में खंजर को बसने का काम चलता है तो मैं यह कहूंगा कि अभी खंजर नहीं है अभी जान लेने की बात चल रही है खंजर डालना तो जखम करके छोड़ देना था पर यह तो जिन्दा ही मारने की कोशिश सब की हो रही है राजनिती से ही ख तो दिन तो सभी के आते है राजनिती में हरेका में हमेशा कहता हूं कि हर राजनिती का मकान आज के तारिक में सिशेका होता है कोई पत्तर से बनाया पर मकान तो सिशेका होता है सिशा लगता है तो यह सोच कर राजनिती होनी चाहिए हम इसके आगे बढ़कर राजनिती कर तो मैं एक किता हूं कि आगे वाले दिन में आप जो बोल रहे हैं वह संभा होना बिल्कुल नहीं है अब वह संभा होना का सवाल नहीं है कॉंग्रेस मजबूती से खड़ी है कॉंग्रेस को तोड़ना कभी का हो जाता था अभी तो कोई सवाल ही नहीं और दूर-दूर तक ना करेगी और हमारे साथ जो भी आएंगे दल उनके साथ मिलकर महारास्टा की सत्ता फिर से हम हासिल करेंगे